Hello friends, welcome back to my channel. और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे एमवे के olive oil के बारे में। क्या होता है olive एंड olive oil, क्या इसके फ़ायदे हैं, इसके अंदर ऐसा क्या होता है जो ये मार्केट के तेल से बेहतर है। तो ये वीडियो बहुत ही मज़ेदार, शानदार और इन्फॉर्मेशन से भरपूर होने वाली है फ्रेंड्स। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस करिएगा, जिससे कि बढ़िया बढ़िया वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस आप तक पहुँच सके। तो फ्रेंड्स चलिए बात करते हैं olive oil के बारे में। तो फ्रेंड्स olive oil को जानने से पहले हम ये जानते हैं कि olive क्या होता है, ठीक है ना। तो दोस्तों olive को जिसे हिंदी में जैतून बोला जाता है और इंग्लिश में इसे ऑलिएस्टर, olive या वाइल्ड olive भी बोला जाता है। जैतून का वृक्ष ढेर सारी शाखाओं वाला होता है। जैसे अपने यहाँ पे नॉर्मल पेड़ होते हैं उनकी मोटी मोटी शाखाएं होती हैं, लेकिन जो olive का पेड़ होता है, जो जैतून का वृक्ष होता है, उसकी जो शाखाएं हैं वो बहुत पतली पतली टहनियों में होती हैं। पंद्रह मीटर तक ये पेड़ हो सकता है, बड़ा हो सकता है। olive ट्री हमेशा, जो olive जैतून का वृक्ष होता है वो हमेशा हरा भरा रहता है। इसकी शाखाएं पतली होती है, छाल भूरे और सफ़ेद रंग की होती है, लगभग चिकनी होती है सारी। इसके पत्ते लगभग अमरूद के पत्ते की तरह दिखते हैं। इसके फूल जो होते हैं, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, बहुत ही सुंदर छोटे वाइट कलर के, हल्के से पीला रंग लिए हुए बहुत ही सुंदर होते हैं। और इसके जो फल लगते हैं वो डेढ़ से ढाई सेंटीमीटर तक मोटे अंडाकार शेप में होते हैं, जिनको कि हम olive बोलते हैं, जैतून बोलते हैं। कच्चे जैतून को यानी कच्चे olive को अचार एवं सब्जियां इत्यादि में यूज़ किया जाता है, ठीक है ना। और जो जैतून के फल होते हैं उनका ऑयल निकाला जाता है, जिसे olive oil कहते हैं। यह तेल जो है खाने और लगाने दोनों के काम आता है। यह आम ऑयल के अकॉर्डिंग थोड़ा सा महंगा होता है, पर स्वास्थ्य से भरपूर होता है। तो फ्रेंड्स अब बात करते हैं इसके पोषक तत्व के बारे में कि ये और तेल के मुकाबले इतना महंगा क्यों है, इतना खास क्यों है। तो बात करते हैं इसके पोषक तत्वों के बारे में। olive oil में विटामिन ए, डी और ई पाया जाता है। इसके अलावा olive oil में एंटीऑक्सीडेंट्स की भरमार होती है। इसमें मुख्य रूप से polyphenol, vitamin E, sitosterol, tyrosol, oleocanthal आदि सक्रिय एंटीऑक्सीडेंट के रूप में पाए जाते हैं। olive oil सेहत को कई तरीकों से फायदा पहुंचाता है। olive oil में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट इन्फ्लेमेशन को कम करते हैं और इसमें मौजूद पॉलीफेनॉल विटामिन ई और साइटोस्टेरॉल कोशिकाओं को नष्ट होने से बचाते हैं। वहीं विटामिन ई बढ़ती उम्र के असर को कम करती है और हानिकारक अल्ट्रावायलेट किरणों से त्वचा की कोशिकाओं को बचाती है। तो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं types of olive oil. Olive oil भी बहुत प्रकार का होता है, जिसमें extra virgin olive oil, virgin olive oil, refined olive oil और पोमेस olive oil प्रमुख हैं। एक्स्ट्रा वर्जिन olive oil खाने के लिए सबसे शुद्ध olive oil माना जाता है। इसमें एसिडिटी लेवल बाकी olive oil की तुलना में सबसे कम होता है। ध्यान रखें कि सभी olive oil का इस्तेमाल आप खाना बनाने में नहीं कर सकते हैं। एक्स्ट्रा वर्जिन olive oil का उपयोग आप सलाद में, ड्रेसिंग के तौर पर और सब्जियों को तलने में कर सकते हैं, जबकि वर्जिन olive oil का उपयोग आप धीमी आंच पर कोई भी डिश बनाने में कर सकते हैं। तो आप अपनी सुविधा के अनुसार, अपने उपयोग के अनुसार olive oil का चुनाव कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं olive oil के बेनिफिट्स के बारे में, जैतून के तेल के फ़ायदों के बारे में बात करते हैं, क्यों ये और तेलों से बहुत ज़्यादा खास है और बहुत ही ज़्यादा स्वास्थ्य से भरा हुआ है। तो बात करते हैं सबसे पहले बेनिफिट के बारे में। तो सबसे पहले नंबर पर है बालों के लिए जैतून का तेल बहुत ही ज़्यादा लाभकारी होता है। जैतून का तेल फैटी एसिड, कई एंटीऑक्सीडेंट और विटामिन ई से भरपूर होने के कारण यह सूखी और क्षतिग्रस्त बालों के इलाज के लिए एक मॉइस्चराइजर के रूप में काम करता है। जैतून का तेल दो मुँहे और घुंघराले बालों की समस्याओं के लिए सही समाधान है। यह आपके बालों को मजबूत बनाता है और जिन्हें बाल झड़ने की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है या गंजेपन की प्रॉब्लम है, तो अगर वो उस चीज़ से छुटकारा पाना चाहते हैं तो आज से ही जैतून का तेल लगाना शुरू कर दीजिए। दूसरे नंबर पर है आंखों के अच्छे स्वास्थ्य के लिए भी जैतून का तेल बहुत ज़बरदस्त होता है। आप आंखों के आसपास जैतून के तेल से हल्की हल्की मालिश कर सकते हैं। इससे आपकी आंखों के आसपास रक्त संचार सही होगा, थकान दूर होगी और आपको ताजगी का एहसास होगा। आप ये काम सोने से पहले भी कर सकते हैं। इसके अलावा आप जैतून के तेल का सेवन भी कर सकते हैं। तो बात करें तीसरे बेनिफिट के बारे में, तो आपके ब्रेन के लिए, आपके दिमाग के लिए जैतून का तेल सर्वोत्तम माना गया है। तनाव, चिंता और अन्य कई कारणों से लोगों की मानसिक स्थिति पर बहुत बुरा असर पड़ता है। ऐसे में कई लोग उम्र के साथ साथ अल्जाइमर जैसी बीमारी का शिकार होने लगते हैं। इसमें व्यक्ति उम्र बढ़ने के साथ साथ अपनी याददाश्त खोने लगता है। ऐसे में olive oil या वर्जिन olive oil के सेवन से अल्जाइमर जैसी याददाश्त संबंधी परेशानी से बचा जा सकता है। जैतून के तेल में पॉलीफेनॉल होते हैं जो एंटीऑक्सीडेंट्स का काम करते हैं। ये याददाश्त को बेहतर करते हैं और साथ ही साथ अगर आप जैतून के तेल से सिर पर मालिश करेंगे तो आपको तनाव से भी काफ़ी हद तक छुटकारा मिल सकता है और मन भी शांत रहेगा।
चौथे नंबर पर है डायबिटीज़ वालों के लिए जैतून का तेल बहुत ही बढ़िया रहता है। एक शोध के अनुसार जैतून का तेल टाइप टू डायबिटीज़ के लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। अगर आप मधुमेह से परेशान हैं यानी डायबिटीज़ से परेशान हैं तो आप अपनी डाइट में olive oil को ज़रूर शामिल करें। पाँचवें नंबर पर है उच्च रक्तचाप में जैतून का तेल बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अगर आपको हाई ब्लड प्रेशर की समस्या है तो आपको अपनी डाइट में olive oil यानी जैतून के तेल को शामिल करना चाहिए। इससे हाई ब्लड प्रेशर का खतरा काफ़ी हद तक कम हो जाता है। इसमें पॉलीफेनॉल और मोनोसैचुरेटेड फैटी एसिड्स होते हैं जो ब्लड प्रेशर को कम करने में मदद करते हैं। इसके सेवन से उच्च रक्तचाप के मरीजों में ब्लड प्रेशर की दवाई लेने की जरूरत भी कम होती देखी गई है। आप जैतून के तेल से बने खाने का सेवन कर सकते हैं। छठे नंबर पर है कोलेस्ट्रॉल के लिए जैतून का तेल बहुत ही फायदेमंद होता है। कोलेस्ट्रॉल से बचने के लिए आप olive oil का सेवन कर सकते हैं। इसमें बहुत कम मात्रा में सैचुरेटेड फैट होता है और यह गुण इसे शरीर में रक्त कोलेस्ट्रॉल के स्तर को नियंत्रित करने की क्षमता देते हैं। जैतून के तेल में मोनो अनसैचुरेटेड फैट उच्च मात्रा में होता है जो शरीर में अच्छे कोलेस्ट्रॉल को बनने में मदद करता है। एक्स्ट्रा वर्जिन olive oil में भी पाए जाने वाले पॉलीफेनॉल के कारण शरीर में हानिकारक कोलेस्ट्रॉल कम होता है और अच्छे कोलेस्ट्रॉल की वृद्धि होती है। सातवें नंबर पर है आपके हेल्दी हार्ट के लिए olive oil सर्वोत्तम माना गया है। काम के तनाव, गलत खान पान, चिंता और अन्य कारणों से दिल की बीमारी होने का खतरा बढ़ने लगता है। अगर आप इस पर ध्यान न देंगे तो दिल के दौरे की आशंका बढ़ जाएगी। ऐसे में ज़रूरी है कि आप नियमित व्यायाम करें, खान पान का ध्यान दें और अपने भोजन में जैतून के तेल को ज़रूर शामिल करें। जैतून का तेल ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करता है, कोलेस्ट्रॉल के खतरे को कम करता है और दिल के दौरे व हृदय संबंधी अन्य बीमारियों से बचाता है। कई अन्य शोधों से पता चला है कि जैतून का तेल हृदय संबंधी बीमारियों में बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। आठवें नंबर पर है त्वचा रोगों और चर्म रोगों में भी olive oil बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। जैतून के तेल में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट और विटामिन ई त्वचा के लिए बहुत ही गुणकारी हैं। इसे त्वचा पर लगाने से त्वचा की चमक बढ़ जाती है। यह खास तौर पर चेहरे की झुर्रियों और निशानों को भी कम करता है, जिससे बढ़ती उम्र का असर कम पता चलता है। तो अगर आप अपनी स्किन से प्यार करते हैं, अपने चेहरे से प्यार करते हैं, तो आप जैतून के तेल का सेवन आज से ही शुरू कर सकते हैं। नौवें नंबर पर है रूमेटाइड अर्थराइटिस से बचाव। शोध के अनुसार जो लोग अपने खान पान में जैतून के तेल का प्रयोग अधिक करते हैं, उनमें रूमेटाइड अर्थराइटिस होने का खतरा काफ़ी कम रहता है। इसलिए बढ़ती उम्र के लोगों को खाने में olive oil का इस्तेमाल करने की सलाह दी जाती है। दसवें नंबर पर है हड्डियों को अगर आप मजबूत बनाकर रखना चाहते हैं तो olive oil का सेवन बढ़ा दें।
यह हड्डियों को मजबूत बनाता है और बढ़ती उम्र में हड्डियों से जुड़े रोगों से भी बचाव करता है। आहार में शामिल करने के अलावा आप जैतून के तेल से हड्डियों की मालिश भी कर सकते हैं। ग्यारहवें नंबर पर है दर्द से आराम। रिसर्च में इस बात की पुष्टि हुई है कि olive oil में पाए जाने वाले यौगिक ओलियोकैथोल एक प्राकृतिक एंटी इंफ्लेमेटरी यौगिक की तरह काम करता है और इसके गुण काफ़ी हद तक दर्द निवारक दवा जैसी ही है। आयुर्वेद में भी जैतून के तेल के दर्द निवारक गुणों का उल्लेख मिलता है। तो अगर आपको अपने शरीर के किसी भी जोड़ में दर्द ज़्यादा होता है तो आप वहाँ पर olive oil की मालिश करके देखिए, आपको बहुत जल्दी आराम मिलेगा। बारहवें नंबर पर है पाचन में सुधार करने के लिए भी जैतून का तेल सर्वोत्तम माना गया है। इसके नियमित सेवन से कब्ज आदि की समस्या से आराम मिलता है। आयुर्वेद के मुताबिक जैतून का तेल पेट की पाचक अग्नि को बढ़ाती है और आंतों को मजबूती प्रदान करती है, जिससे पचे हुए खाने का अवशोषण और बाहर निकलने की प्रक्रिया आसान होती है। इसके अलावा यह कब्ज की समस्या से भी आराम दिलाती है। इस तरह olive oil पूरे पाचन तंत्र को दुरुस्त रखने में बहुत ही ज़्यादा लाभकारी होती है। तेरहवें नंबर पर है हाइपरटेंशन के खतरे को कम करने में भी olive oil का उपयोग किया जा सकता है। एक्स्ट्रा वर्जिन olive oil में मौजूद पॉलीफेनॉल शरीर के ब्लड प्रेशर को नियंत्रित रखने में मदद करता है। जैतून का तेल कैल्शियम चैनल ब्लॉकर की तरह काम करता है और हाइपरटेंशन के खतरे को कम करता है। अगर आप भी हाई ब्लड प्रेशर की समस्या से पीड़ित हैं तो जैतून के तेल का सेवन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा लाभकारी सिद्ध हो सकता है। और अब बात करते हैं बहुत ही ज़बरदस्त बेनिफिट के बारे में, जो कि है कैंसर से बचाव के लिए जैतून का तेल बहुत ही सर्वोत्तम है, बहुत ही लाभकारी है। जैतून का तेल शरीर में कैंसर कोशिकाओं को बढ़ने से रोकता है। शोध में यह पाया गया है कि olive oil में मौजूद हाइड्रोजेट्रोसोल कैंसर कोशिकाओं को नष्ट कर देती हैं। इसके अलावा olive oil में ओलियोरोपिन पाया जाता है, जिसमें एंटी ट्यूमर गुण होते हैं और यह भी कैंसर कोशिकाओं को बढ़ने से रोकती है। तो फ्रेंड्स, ये थे olive oil के खास बेनिफिट जिनके बारे में अभी हमने बात करी और अब हम बात करने जा रहे हैं olive oil से जुड़ी कुछ सावधानियों के बारे में, कुछ साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में हम बात करने जा रहे हैं। तो फ्रेंड्स, ज़रूरत से ज़्यादा मात्रा में सेवन की वजह से olive oil के साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। olive oil के साइड इफ़ेक्ट्स के कारण मुहासे, त्वचा पर लाल चकत्ते या डायरिया की समस्या हो सकती है। इसलिए olive oil के सेवन के दौरान कुछ सावधानियां बरतनी चाहिए। तो आइए जानते हैं किन किन परिस्थितियों में olive oil के सेवन से परहेज करना चाहिए और किन किन मामलों में ये नुकसानदायक है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात करेंगे सेंसिटिव स्किन वालों के लिए। अगर आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा संवेदनशील है यानी सेंसिटिव है तो जैतून के तेल को सीधा त्वचा पर ना लगाएं, बल्कि इसे किसी ठंडी तासीर वाले तेल में मिलाकर इसका उपयोग कर सकते हैं।
दूसरे नंबर पर है, अगर आपकी त्वचा ऑयली है तो जिन लोगों की त्वचा पहले से ही ऑयली है तो उन्हें जैतून के तेल से परहेज करना चाहिए। इससे त्वचा और ज़्यादा ऑयली हो जाती है और मुहासे निकलने की संभावना जो है बढ़ जाती है। तीसरे नंबर पर है ब्लड प्रेशर और ब्लड शुगर लेवल को चेक करते रहें। olive oil में ब्लड प्रेशर और ब्लड शुगर को कम करने वाले गुण होते हैं, इसलिए अगर आप पहले से ही एंटी डायबिटिक और एंटी हाइपरटेंसिव दवाइयों का सेवन कर रहे हैं तो olive oil के सेवन के दौरान अपना ब्लड शुगर लेवल और ब्लड प्रेशर नियंत्रित अंतराल में चेक करते रहें। तो फ्रेंड्स, अब आप olive oil के फायदे और नुकसान के बारे में अच्छी जानकारी ले चुके हैं। अपनी समस्या और ज़रूरत के हिसाब से इसका उपयोग शुरू कर दें और स्वस्थ रहें। अगर olive oil के सेवन या उपयोग के कारण किसी तरह के साइड इफ़ेक्ट्स आपको नज़र आते हैं तो नज़दीकी डॉक्टर से ज़रूर संपर्क करें। तो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं Amway Olive oil की। ऐसा इसके अंदर क्या खास बात है जो कि ये मार्केट के olive oil से बेहतर और बढ़िया है? तो मैं बताना चाहूँगी, इसको बनाने के लिए, इस ऑयल को बनाने के लिए ऑर्गेनिकली जैतून को उगाया जाता है। यानी इसको उगाने से लेकर ऑयल निकालने तक कोई भी हार्मफुल केमिकल का यूज़ नहीं किया जाता। यानी इन शॉर्ट में कहा जाए तो ये बिल्कुल ऑर्गेनिक और प्योर ऑयल होता है। ये जो olive oil है ये Ollivaando Olive Pomace Oil है, यानी इस olive oil को आप भारतीय व्यंजनों जैसे तलने भुनने में भी इसका प्रयोग कर सकते हैं। इसके वेट की बात करें तो इसका जो ये बॉटल आती है ये एक Ltr की आती है और इसके अंदर एक और बहुत बड़ी खासियत है कि ये बहुत ही कम क्वांटिटी में लगता है, क्योंकि ये तेल बहुत ज़्यादा फैलता है, यानी अपनी क्वांटिटी से दुगना हो जाता है ये, और बहुत ही ज़बरदस्त है। इसकी एम आर पी सात सौ निन्यानवे रुपये है। बात करें इसके बेनिफिट्स के बारे में तो फ्रेंड्स, ये सिर के बाल से लेकर पैर के अंगूठे तक olive oil स्वास्थ्य लाभों से भरा हुआ होता है। और एमवे के olive oil में कोई भी ट्रांसफैट नहीं होता, कोई भी कोलेस्ट्रॉल नहीं होता। ये सर्वोत्तम है हार्ट पेशेंट्स के लिए, जिनको डायबिटीज़ है, जिनको बोला जाता है हल्का खाना खाना है, ऑयल फ्री खाना खाना है, उनके लिए ये सर्वोत्तम ऑयल होता है। बहुत ही ज़बरदस्त है। एमआरपी आपको पता चल गई है। अब मैं बात करती हूँ इसको लेना कहाँ से है। तो इसको ख़रीदना बहुत ही ज़्यादा आसान है। आप इसको ऑनलाइन ऑर्डर भी कर सकते हैं। एमवे डॉट इन पर जाइए और वहाँ से अभी तुरंत ऑर्डर कर दीजिए। या आप आपके कोई नियरेस्ट एमवे डिस्ट्रीब्यूटर हैं या आपके नियरेस्ट कोई एमवे ऑफिस पड़ता है तो आप वहाँ से भी जाकर डायरेक्ट ले सकते हैं। तो इसे ख़रीदना बहुत ही ज़्यादा आसान है। और अब बात करते हैं कि कितना यूज़ करना है। तो फ्रेंड्स, ये ऑयल बहुत ही कम लगता है क्योंकि ये ऑयल बहुत ज़्यादा फैलता है। जैसा कि हम नॉर्मल घर में कोई सब्जी बनाते हैं तो भर भर के करछियाँ डाल डाल के सब्जी बनाते हैं, ऐसा इस ऑयल के साथ नहीं है। ये सिर्फ एक स्पून ले सकते हैं कि स्पून में ये पूरी सब्जी बन जाती है, हाफ स्पून में पूरा पराठा बन जाता है। तो इस तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं। जो भी अगर आपके घर में कोई हार्ट पेशेंट है, कोई डायबिटीज़ पेशेंट है, तो उनके लिए ये ऑयल बहुत अच्छा है।
डॉक्टर्स भी सलाह देते हैं कि अगर कोई हार्ट पेशेंट है या कोई डायबिटिक पेशेंट है तो उनको ऑयल बहुत कम खाना है, ठीक है ना। तो अगर वो बहुत ही बढ़िया ऑर्गेनिक और प्योर ऑयल ढूंढ रहे हैं तो एमवे का ऑयल सबसे बेहतर है, सबसे बेस्ट olive oil है। और एक बहुत बड़ी खासियत है, ये ओजी मोइन ऑयल फ्री है, यानी इसमें किसी भी तरीके की कोई मिलावट नहीं की गई है, बिल्कुल ऑर्गेनिक और प्योर olive oil है। तो फ्रेंड्स, अगर आप भी बहुत ही ज़बरदस्त प्योर ऑर्गेनिक ऑयल ढूंढ रहे हैं तो आप एमवे का olive oil चुन सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है, बढ़िया लगती है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, टीम में ज़रूर फॉरवर्ड करिए। फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ। Okay, bye bye, take care.